उत्तर प्रदेश के घोसी उपचुना में समाजवादी पार्टी की जीत और बीजेपी की हार के बाद भी सुभासपा के रास्टे अध्यक्ष ओम प्रकास राजबर के होसले बुलंद है वहीं बलियां पहुचे ओम प्रकास राजबर से जब मेडिया ने सवाल किया की बिपक्ष का कहना है कि ओम प्रकास राजबर मंतरी नहीं बन पाएंगे तो जब आप देते हुए ओम प्रकास राजबर ने कहा कि वह मंत्री क्यों नहीं बन सकते इंडिया का मालिक विपक्ष नहीं है हम लोग इंडिया में सामिल है इंडिया की मुखिया मोदी जी, अमीद साह और जेपी नड़ा है सुभासपा देक्ष ने कहा कि जो लोग परिसान है धैर रखिये, दिल ठाम के रहिए, कहीं कले जाना फट जाए बिल्कुल मंत्री बनूंगा अब से है, उम्रकास जी, दिखा जा रहा है कि जो विपच्छ है बाई देखे, मैं फिर कह रहा हूँ, कि अंडिये के मालिक, विपच्छ के लोग तो नहीं नहीं, वो लोग मालिक है वो लोग के मर्जी से यहां होगा, यहां हम लोगों की मर्जी से होगा जो इंडिये में हम सब लोग सामिल हैं जो इंडिये के मुखिया है मानी नरिद मुदी जी अमिसा जी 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 नेड़ा जी यह लोग यह लोग न मालिक हैं कि यह लोग मालिक हैं मतलब मंत्री आप बनेंगे धर रखिए दिल थाम के और जो लोग परिसाना उनसे भी कहिए कि आपके मादन सुन से भी कह रहा हूं कि दिल थाम के बैटों कहीं करे जा ना फाट जाए उनसे कोई दिजिए दिल थाम के बैटों कहीं कहीं फाट नहीं जाए मतलब शीर स्नेताओ पर विश्वास है आपको कि आप लोगमंत्री बनेंगे बिल्कुल बनेंगे कहीं नहीं बनेंगे है कि सौ परसंट बिल्कुल लोगों का मानना है हम यह जानना चाहते हैं कि आखिर यह चुनाओ एंडिये केंडेट कैसे हार गया क्या कारण था आपके इसाब देखे पहला तो नंबर एक बसपा का चुनाओना लड़ना और बावा साब डाक्टरों बेटकर जी ने जब ओट का अधिकार दिलाया था पालियामेंट में तो जब बाहर निकले तो बहुत खुश थे उस समय आ इस दिन ही अधिकार का उपयोग करेगा उस दिन सत्ता इसके हाथ में होगी जो आचार कि प्रानी जी ने कहा कि बस इतनी बात है हमारे लोग पैसे वाले हैं हमारे लोगों के पास संसाधन है हमारे लोग मजबूत हैं हम तुमारे ओट को खरिद लेंगे वही हस्र हमने ये देखनी को मिला दूसरा कारण तो ये था तीसरा कारण जो प्रत्यासी का रियेक्शन जिसके वज़े से ओट जो है बड़ी संख्या में तितर बितर हुआ एंटी दारा आप क्या सकते हैं हाँ एंटी मतलब वही प्रत्यासी के रियेक्शन में अगर इंकी जगर कोई आपकी पार्टी का कंडिडेट होता हमारी पार्टी का नहीं कोई कंडिडेट अस्था नहीं होता तो उसका रिजल्ट अलग होता जैसे अगर आप देखेंगे लोगों ने कॉंग्रेस छोड़ के बीजेपी जुएन की चुनाव मैदान में गए तो उसमें साथ-ाथ लोग हार गए जीते हुए लोग थे तो वही इस्थिती कंडिडेट बदलना चाहिए था मारा अपना मानना था बीजेपी से एक गल्ती हुई कि दार्टी अब भाई उनका मानना बड़ी पार्टी है उन्होंने सोच कर समझ करके दिया हम लोगों ने पूरी ताकत से पूरी जितने भी सहयोगी दल थे चाहे निशात पार्टी हो चाहे अपना दल हो चाहे सुभासपा हो चाहे भाती जिनता पार्टी हो सब लोग पूरी ताकत से लगे जनता म झाल